गिरफतार किया जा चुका है शैतान सिंग राजपुरोहित को पुलिस ने गिरफतार किया है पाँच राजियों में कुल पैतालिक शाखाओं से राशी हडपने का आरोप है तखतगड पुलिस ने जोदपूर से गिरफतार किया है तो पाली से इस वक्त की बड़ी खबर नटवर लाल को अरेस्ट किया गया है करीब 100 करोड की धोखा धड़ी का मास्टर माइन शैतान सिंग राजपुरोहित पुलिस के कबजे में पाँच राजियों में कुल 45 शाखाओं से राशी हडबने का आरोप है और सफलता मिली है तकतगड पुलिस को जोधपुर से गिरफ़तार किया गया है नटवर लाल को बैंक की शाखाओं से लगभग 45 बैंक की शाखाओं से 100 करोड की धोखा धड़ी का ये मास्टर माइन्ड है अब तकहतगर्ड की पुलिस ने जोदपूर से गिरफटार किया है तो इस वक्त की बड़ी खबर पाली से नटवर लाल को अरेस्ट किया गया है लगफ़ग सौ करोड की दोखादड़ी का बास्टर माइंड है शैतान सिंग राजपुरोहित और अब पुलिस के कबजे में जाता जानकारी लेंगे सुभाष हमारे सब वादाता इस वक्त पोल लाइन पर मौझूद है तो सुभाष ये बहुत बड़ा कह सकते हैं मामला बड़ी सफलता हाथ लगी है पुलिस के बिल्कुल सुनिहा कह सकता है कि ये बहुत बड़ी सफलता कहा जा सकता है कि सौ करोर से अधिका लेंदन था ये और सरकार के उबर भी सवाल ये उठता है कि कुकर मुत्तों की तर ये क्रिडिट कोप्रेटिस को साथ आज भी खुलती जा रही है लेकिन किसी भी प्रसास्तिक अधिकरी ने इनकी टो लेना भी मुनाजीब नहीं समझा कि करीबों का जो खुंपशीने का पैसा जो ये बेफू बनकर के जमा कर रहे है आज की दिनका होगा किया अब इनसे दो साथी जो थे पिछले साल गिरतार हो चुके थे ये काफी लंबे समय से फरार चल रहा था और पैतारी शाखा है पात इस्टेट में चल रहे है बना जा सकता है कि कितना बड़ा कारोबार होगा इसमें बिलकुल बिलकुल तो अब सुभाश उमीद जताई जा रही है कि गिरतारी के बाद से परते कुछ और खुलेंगी कुछ और नाम सामने आएंगे तो बड़ी सफलता हाथ लगी है पुलिस के बहुत धन्यवाज तमाब जानकारी के लिए